नमस्कार साथियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज आप लोगों को मैं इस बात से अवगत करवाना चाहता हूं कि ptet 2021 की फीस रिफंड प्रक्रिया जो अभी चल रही है, इसकी जो लास्ट डेट है वो क्या है, कब तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और कब तक आपकी फीस रिफंड आपके अकाउंट में हो जाएगी। जैसे ही फीस रिफंड आपके अकाउंट में आना शुरू होगी तो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ये सूचना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपकी जो लास्ट डेट है वो क्या है। आपकी लास्ट डेट का पता आपको होना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको बाद में पता चलेगा कि फीस रिफंड की प्रक्रिया शुरू हुई है या नहीं हुई है और वे इसके लिए आवेदन भी नहीं करेंगे। तो आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि इसकी जो डेट है वो बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो एक बार आप देख लीजिए कि जो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने एक से ज़्यादा बार चालान जिनका कट गया था और ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने पाँच हज़ार रुपये जमा करवा दिए थे और उनको कॉलेज नहीं मिली है, और ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने बाईस हज़ार रुपये भी जमा करवा दिए थे और वो किसी कारण से रिपोर्टिंग नहीं कर पाए, या तो उनकी रिपोर्टिंग की डेट चली गई या फिर डॉक्यूमेंट्स की वजह से उनका एडमिशन रद्द हो गया। तो वो स्टूडेंट्स है, अभी इनके फॉर्म चल रहे हैं, ptet fees refund के जो ऑप्शन है वो चालू है, तो आप वहां पर जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स के लिए मैंने पहले एक वीडियो डाल दिया है और यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप लोगों के लिए एक और वीडियो मैं अलग से डाल दूंगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको वहां पर चाहिए। तो आप लोगों को बता दूं, इसकी जो लास्ट डेट है वो आपकी 25/3/2022 तक ptet 2021 की अधिकृत वेबसाइट W W dot P T E T राज दो हज़ार इक्कीस डॉट कॉम पर अप्लाई फॉर रिफंड आइकन पर क्लिक कर अपने ptet 2021 के आप रोल नंबर, काउंसलिंग आईडी जो अभ्यर्थी के ptet 2021 के परीक्षा परिणाम में दर्शित है उसके आधार पर स्वयं का नाम, माता का नाम और जन्मतिथि से लॉगिन करके स्वयं के बैंक खाते का संपूर्ण विवरण यथा आप खाता संख्या डालें, बैंक का आईएफएससी नंबर भरें और उसके बाद में आप है वो इसे सबमिट कर दें। साथ ही बैंक पासबुक, कैंसिल चेक या स्वयं के पते से संबंधित भी आपको एक कोई भी डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड करना है। वो आपका आधार कार्ड हो सकता है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, आपकी वोटर आईडी हो सकता है, इत्यादि भी आपको अपलोड करना पड़ेंगे। तो आप लोग ज़रूर ये चीज़ें एक बार ध्यान में दे लें और अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर अप्लाई कर दें। आपके पास में अभी बहुत समय है कि 25/3 तक आप आवेदन कर सकते हैं, यानी कि 25 मार्च तक।
अब बात रहेगी कि आपका जो फीस रिफंड है वो कब तक आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो आपका फीस है वो आपके अकाउंट में आएगा तो वो 25 तीन 2022 से पहले नहीं आने वाला है, क्योंकि 25 तीन तक आपके आवेदन हैं, आप कर सकते हैं। उसके बाद में आप 10 दिन का समय मान सकते हैं, यानी आप 5 दिन का समय भी माने तो आपका 1 अप्रैल के बाद में यहाँ पर आने वाला है अकाउंट में आपका पैसा। यानी कि लगभग आपको कितना समय हो चुका है फार्म भरे हुए, फीस जमा करवाए कम से कम छः महीने हो चुके हैं, उसके बाद में भी आपकी अभी तक फीस रिफंड नहीं हुई है। ऐसा माना जा सकता है कि पीटीटी की जो प्रक्रिया है बहुत धीमी चल रही है। बहुत से स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर क्यों नहीं हमें रिफंड हो रहा है। तो दोस्तों अब आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, आप लोग ज़रूर हैं ये फॉर्म भर दें और अपना पैसा आप अपने अकाउंट में मंगवा सकते हैं। इसके लिए आपको स्वयं की बैंक आईडी वो डायरी ही लगानी है, अन्यथा आपका पैसा रिफंड नहीं होगा। और यदि आपको कोई और परेशानी है इसमें तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर मेरे नंबर दिए हुए हैं, यूट्यूब पर मेरे नंबर दिए हुए हैं और जो whatsapp group है उसमें भी आप संपर्क कर सकते हैं। telegram group पर मैंने हर एक विषय की डायरी उपलब्ध करवाना शुरू कर रखी है। जैसे जैसे डायरियाँ या पीडीएफ मेरे पास में तैयार होती है मैं आपको उपलब्ध करवा रहा हूँ। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय जय राजस्थान।